पुलिस की इस कारवाई से चेतर में हरकम मच गया आपको बता दें फत्यपूर सीकरी हाईवे पर ग्राम मंडी गुड के निकट माव वैशनुभी हॉस्पिटिल के नाम से अवैध अस्पताल चल रहा था जिसमें मौजूद जोला च्छाप चिकिस सकों द्वारा गर्वती महिलाओं का उपचार किया जाता था सुत्रों के अनुसार उकता स्पताल में लिंक परिक्षन भी किया जाता था लेकिन गुरुवार को लिंक परिक्षन की सूचना पर स्वास्त विभाग द्वारा पुलिस के सहयोग से एसोजी टीम के द्वारा किसी गर्वती महिला को सिकंद्रा चेतर के निवासी दलाल के माध्यम से 12,000 रुपए में लिंक परिक्षन का सौधा कर भेजा गया दलाल फत्यपूर सीकरी के हॉस्पिटल में आ गया और वहां मौझूद चिकिसक ने उसे भरती कर ड्रिप लगा दी लिंक परिक्षन के लिए आगे ले जाने की तैयारी भी कर दी तभी S.O.G. टीम द्वारा छापा बार कर मौके पर D.N.C. किट, दवाएं, मेडिकल वेस्ट, लैप्टॉप और अन्य सामाज जब्त कर लिया इस दोरान महिला चिकिसक नीलम राजपूत, उसका पती सोनू राजपूत और दलाल एदल सिंग को भी हिरास्त में ले लिया गया हॉस्पिटल से सामान बरामत तथा तीनों लोगों को थाना पुलिस को सौप दिया वही आगरा से मौके पर पहुची PCPNDT टीम और CHC टीम दोरा वैद रूप से चल रहे हॉस्पिटल को सील कर दिया गया उक्त मामले में धाना प्रभारी प्रिशिक्षू IPS अंशिका वर्बा ने बताया कि हमारे पास उक्त सम्मन में तहरी राने पर कारवाई की जाएगी जी एसोजी टीम द्वारा चाप अमारी कीजी गई थी जिसमें एक दलाल के माध्यम से एक डमी पेशेंट को लेके गया था और ब्रण लिंक पता करने के लिए यहां पर लेके आये थे जिसमें मौके पर रुपे पाए गये हैं और जो की दलाल ता उसे पकड़ लिया गया ह और इसको सेंटर को आगरा की PNDTI टीम आके सील कर रहे हैं कितने लोग यहां से अभी तो इरासत में लिये गए हैं जी अभी तीन लोग हैं यहां जो इरासत में लिये गए हैं कबसे चल दाता को जान कर दो बड़ी मात्रा में यहां पर एक सैट अप चल ला था उसके पहले जो सील भी किया गया था बंग करा दिया गया था उसके बाद यहां पर अभी कोई संग्यान में नहीं था कि यह कबसे चल रहा है जो जाज का इशू है जो दबाएं आसे ली उनके सेंपल को गरे नहूली जी वो सील कर ली गया है